नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
महाराष्ट्र का माहौल बिगाड़ने वालों के खिलाफ होगी कार्रवाई, गृह मंत्री दिलीप वळसे पाटिल ने दिए साफ संकेत। भाजपा द्वारा गुंठेवारी शुल्क वृद्धि का विरोध, सरकार से की शुल्क वृद्धि वापस लेने की मांग। और ड्यूटी कर घर लौट रहे पुलिस कर्मचारी की दुर्घटना में मौत, नागपुर जबलपुर राष्ट्रीय महामार्ग पर हुई दुर्घटना।
और अब खबरें विस्तार से।
त्रिपुरा में मुस्लिम समुदाय के साथ किए जा रहे भेदभाव और मारपीट के मुद्दे के विरोध में महाराष्ट्र में कई जगह प्रदर्शन किए जा रहे हैं, जिन पर शुक्रवार को कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा पथराव कर माहौल बिगाड़ने की कोशिश की है, जिसको गंभीरता से लेते हुए राज्य के गृह मंत्री दिलीप वळसे पाटिल ने राज्य में जनता के नाम शांति व्यवस्था व भाईचारे को कायम रखने की गुजारिश कर उन असामाजिक तत्वों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के आदेश पुलिस विभाग को दिए हैं।
त्रिपुरामध्ये घडलेल्या घटनेच्या संदर्भामध्ये आज निषेध व्यक्त करण्यासाठी मुस्लिम समाजातर्फे काही राज्यभर मोर्चाचं आयोजन करण्यात आलेलं होतं. त्यावेळी काही ठिकाणी नांदेड, मालेगाव, अमरावती आणि अन्य काही ठिकाणी मोर्चांना दगडफेक त्या ठिकाणी झाली, थोडंसं हिंसक वळण देण्याचा प्रयत्न केला. त्यामुळं माझी सर्व हिंदू मुस्लिम बांधवांना विनंती आहे की आपण शांतता राखावी. राज्य सरकार पूर्णपणानं परिस्थितीवर नियंत्रण ठेवून आहे. मी स्वतः या संदर्भामध्ये पोलीस वरिष्ठ पोलीस अधिकाऱ्यांच्या मार्फत मॉनिटरिंग करायचं काम करतो आहे आणि त्याच्यामध्ये कोणी दोषी सापडले त्यांना स्पेअर केलं जाणार नाही. परंतु आज आपण सगळ्यांनी एक सामाजिक ऐक्य राखणं अतिशय आवश्यक आहे आणि त्या दृष्टिकोनातून सगळ्यांनी सहकार्य करावं अशी माझी विनंती आहे. आणि माझ्या पोलीस बांधवांनासुद्धा माझी हीच विनंती आहे, ही परिस्थिती आपण संयमाने हाताळावी आणि राज्यामध्ये शांतता कशी राहील या परिस्थितीत त्या ठिकाणी कार्य करावं.
गुंठेवारी कानून अंतर्गत नियमितीकरण की समयावधि 2020 तक बढ़ाने के साथ ही राज्य सरकार ने नियमितीकरण शुल्क छप्पन रुपये से एक सौ अड़सठ रुपये प्रति वर्ग फुट कर दिया है।
Nagpur इम्प्रुव्हमेंट ट्रस्टमध्ये महाराष्ट्र शासनाचा एक जी आर आला की त्यांनी छप्पन रुपयाची रेट ट्रिपल केल्या आणि तसे एकशे अडुसष्ट रुपये स्क्वेअर फीटच्या हिशोबाने डेव्हलपमेंट चार्ज ते घेणार आहेत गुंठेवारीमध्ये. वास्तविक पाहता गुंठेवारीमध्ये शहर सोडून गुंठेवारी आहे. या गुंठेवारीमध्ये सामान्य लोकांचे सहा सहा लाख रुपयाचे सात सात लाख रुपयाचे पाच पाच लाख रुपयाचे प्लॉट आहे. आणि डेव्हलपमेंट करत असताना एन आय टीमध्ये जर गेलं तर जवळपास अडीच ते तीन लाख रुपये त्यांना डेव्हलपमेंटचे लागतील. हा सर्व सर्वश्रुत जर पाहिलं तर हा गरिबावर आणि सामान्य लोकांवर फार मोठा अन्याय आहे. याचा विरोध आम्ही केल्याशिवाय राहणार नाही.
इससे जनता में रोष होने तथा वित्तीय बोझ असहनीय होने का कारण जल्द से जल्द इस शुल्क वृद्धि को वापस लेने की मांग विधायक कृष्णा खोपड़े ने पत्र परिषद में की। विधायक कृष्णा खोपड़े ने कहा कि यदि राज्य सरकार इस शुल्क वृद्धि को वापस नहीं लेती है तो भाजपा की ओर से हर स्तर पर बड़ा आंदोलन किया जाएगा, जिसकी शुरुआत 15 नवंबर के आंदोलन से होने जा रही है। सामान्य जनता को न्याय देने के लिए विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व में यशवंत स्टेडियम से मोर्चा निकाला जाएगा। खोपड़े ने कहा कि राज्य में जब भी कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार ने सत्ता संभाली, गुंठेवारी अंतर्गत भूखंड धारकों पर अन्याय की मालिका शुरू की है। वर्ष 2001 में जिस समय गुंठेवारी कानून की निर्मित हुई, तब इस सरकार ने विकास शुल्क 48 रुपये प्रति वर्ग फुट रखा हुआ था, किंतु ये शुल्क भी अधिक होने से भाजपा ने नितिन गडकरी और देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व में सड़क पर उतरकर बड़ा आंदोलन किया, जिसके बाद विकास शुल्क 16 रुपये प्रति वर्ग फुट किया गया था। शहर में भूखंड धारकों को चिटनवीस पार्क में सम्मेलन लेकर लाखों लोगों को डिमांड वितरित किए गए। गुंठेवारी अंतर्गत कई आरक्षण होने के कारण विकास प्रलंबित था। भाजपा ने विधानसभा में इस मुद्दे को उठाकर गुंठेवारी अंतर्गत लेआउट में से आरक्षण विखंडित कर लेआउट का नियमितीकरण करने की प्रक्रिया शुरू कराई।
गुंठेवारी के अंदर जो विकास शुल्क छप्पन रुपये था उसको बढ़ा के उन्होंने एक सौ अड़सठ रुपये किया। और जबकि इस गुंठेवारी के अंतर्गत पिछले पाँच साल के पाँच साल के हमारे रेजिम में देवेंद्र फडणवीस जी हमारे मुख्यमंत्री थे, गडकरी साहब केंद्रीय मंत्री है, उनके माध्यम से लगभग आउटर भाग में सभी डेवलपमेंट के काम हमने बड़े पैमाने पर किए। अमृत योजना अंतर्गत हमने नल की पाइपलाइन डाले, अनेक जगह सीमेंट कंक्रीट के रास्ते बने, डामरी के रास्ते बने, जो जो विकास के काम थे बड़े पैमाने पर हमने किए। फिर ये एक सौ छप्पन रुपये के बजाय एक सौ अड़सठ रुपये जो उन्होंने विकास शुल्क लगाया, ये शासन की तिजोरी भरने के लिए है क्या? इसके ऊपर अभी शंका निर्माण हो रही है, क्योंकि पहले ही लोग परेशान हैं, कोरोना के माध्यम से दो साल से जनता परेशान है, लोगों के व्यापार बंद है, धंधे बंद है, कामगार वंचित हो गए हैं, किसी की नौकरियां चली गई। आज तुमने 2001 से लेकर तो 2020, यानी उन्होंने 2001 गुंठेवारी के कायदे वालों को भी नहीं छोड़ा, भूखंड वालों को, और उसके अंदर 2001 के अंदर किसी के डिमांड अगर अटकी होंगी, एनआईटी ने किसी को डिमांड नहीं दिया होगा 2001 के कायदे वाला, तो भी उससे भी दो एक सौ अड़सठ रुपये लो, ऐसा जीआर के अंदर उल्लेख है। ये काला जीआर का हम निषेध करते।
कन्हान पुलिस स्टेशन अंतर्गत Nagpur जबलपुर राष्ट्रीय महामार्ग पर डुमरी स्टेशन के पास शुक्रवार को देवलापार थाने से अपनी ड्यूटी पूरी कर अपने घर Nagpur लौट रहे पुलिसकर्मी की दोपहिया वाहन को ट्रैवल्स बस ने टक्कर मार दी। इस हादसे में पुलिस कर्मचारी की घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई। घटना के बाद काफी देर तक हाईवे का ट्रैफिक बाधित रहा। प्राप्त जानकारी के अनुसार शुक्रवार की सुबह करीब 8 से 9 बजे के बीच देवलापार पुलिस स्टेशन में कार्यरत पुलिस कर्मचारी डिगडोह Nagpur निवासी गोपीचंद नामदेव कामले अपनी रात की ड्यूटी खत्म कर मोटरसाइकिल से Nagpur अपने घर की ओर जा रहा था। Nagpur जबलपुर राष्ट्रीय महामार्ग पर डुमरी स्टेशन के पास हाईवे पर फ्लाईओवर का कार्य जारी होने से एक ही साइड का मार्ग वाहनों के लिए शुरू है। इस दौरान Nagpur से जबलपुर की ओर जाने वाली ट्रैवल्स बस के चालक ने अपनी बस तेज गति से और लापरवाही से चलाते हुए गोपीचंद की बाइक को टक्कर मार दी। दुर्घटना में गोपीचंद अपनी दोपहिया वाहन के साथ नीचे गिर पड़ा तथा उसके सिर, दोनों हाथ और दोनों पैरों में गंभीर चोटें आई। गोपीचंद का अधिक खून बह जाने से उसकी घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही कन्हान पुलिस स्टेशन के पुलिस कर्मचारी राहुल रंगारी एवं पुलिस कर्मचारी घटनास्थल पर पहुंचे तथा पंचनामा कर शव को कामठी के उपजिला अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए रवाना किया। पुलिस ने ट्रैवल्स बस चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। जांच कन्हान पुलिस कर रही है। विधान परिषद चुनाव में प्रत्याशी को लेकर भले ही राजनीतिक दल फिलहाल पत्ते नहीं खोल रहे हो, लेकिन कांग्रेस और भाजपा में प्रत्याशी को लेकर मंथन शुरू हो गया है। भाजपा में जहां प्रत्याशी यही निश्चित होना है, वहीं हमेशा की तरह कांग्रेस का प्रत्याशी दिल्ली से निश्चित होने के कारण प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले दिल्ली दरबार पहुंचने की जानकारी सूत्रों ने दी। राजनीतिक जानकारों के अनुसार चूंकि 16 नवंबर से विधान परिषद की सीटों के लिए नामांकन पत्र दाखिल करना शुरू हो जाएगा, अतः उससे पहले राजनीतिक दलों की ओर से प्रत्याशी के नाम पर मुहर लग जाएगी। अब केवल 4 दिन का समय बचा होने के कारण प्रत्येक दल में बैठकों का दौर जारी है। जानकारों के अनुसार स्थानीय निकायों के पार्षदों के वोट से चुनकर जाने वाले विधान परिषद के इस सदस्य को न केवल शहरी बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों से भी वोट प्राप्त करना है, जो दोनों दलों में से कोई भी चुनाव लड़े, लेकिन किसी के लिए भी आसान नहीं होने वाला है। राजनीतिक जानकारों के अनुसार इस तरह के चुनाव में सर्वाधिक अर्थतंत्र काम करता है। यही कारण है कि राजनीतिक दलों में ऐसे ही सक्षम व्यक्ति पर विचार किया जा रहा है। भाजपा की ओर से हमेशा की तरह पार्लियामेंट्री बोर्ड में नाम निश्चित होने का राग आलापा जा रहा है, जबकि राजनीति समझने वाले लोगों के लिए कोई भी मुश्किल नहीं है कि नाम कहां से अंतिम होगा। इसके बावजूद प्रक्रिया दिखाने के लिए पार्लियामेंट्री बोर्ड का नाम लिया जा रहा है। माना जा रहा है कि मंत्री रहे चंद्रशेखर बावनकुले ने विधान परिषद के सहारे सदन में पहुंचने से इनकार कर दिया है। कुछ समय पहले तक बावनकुले ही भाजपा के प्रत्याशी होने की चर्चाएं जोरों पर थी, लेकिन उनके इनकार करने के बाद दूसरे प्रत्याशी की खोज हुई।
जानकारों के अनुसार इसमें अब सबसे पहले नंबर पर स्थायी समिति के सभापति रहे वीरेंद्र कुकरेजा का नाम है, जिस पर जल्द ही मुहर लगने की संभावना भी सूत्रों ने जताई। सूत्रों के अनुसार चूंकि इस चुनाव में महानगर पालिका, जिला परिषद, नगर परिषद और नगर पंचायत के सदस्यों द्वारा वोटिंग किया जाना है, अतः शहरी और ग्रामीण के नेताओं का साथ भी प्रत्याशी को मिलना जरूरी है। विशेष रूप से कांग्रेस के प्रत्याशी के लिए इसकी अधिक आवश्यकता है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में महानगर पालिका में भले ही भाजपा का संख्या बल अधिक हो, लेकिन गत कुछ चुनाव में ग्रामीण क्षेत्रों के चुनाव में कांग्रेस और राकांपा ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है। रामटेक की अंबाला झील में शुक्रवार को नहाने के लिए पानी में कूदे एक 19 वर्षीय Nagpur निवासी युवक की डूबने से मौत हो गई, जबकि उसके साथ पानी में कूदे एक युवक और एक बच्चे को स्थानीय मछुआरों ने बचा लिया। जानकारी के मुताबिक झील में डूबने वाले युवक का नाम आर्यन संजय गडारिये हिवरी नगर Nagpur निवासी है, जबकि मौत के मुंह से बच निकलने वाले युवक का नाम हिमांशु सुरेंद्र सांडेल और मानव जोगेश्वर कनौजे दोनों हिवरी नगर Nagpur निवासी है। आर्यन, हिमांशु और मानव अपने किसी रिश्तेदार की दश क्रिया में शामिल होने के लिए अंबाला आए हुए थे। दोपहर करीब एक बजे तीनों नहाने के लिए अंबाला झील में कूदे। नारायण टेकड़ी रोड के घाट पर वे नहा ही रहे थे कि अचानक हिमांशु और मानव पानी गहरा होने से डूबने लगे। उनको डूबता देखकर आर्यन उनको बचाने के लिए उनको पकड़ने की कोशिश करने लगा और खुद ही डूब गया। जानकारी के अनुसार तीनों को तैरना नहीं आता था। तीनों को डूबता हुआ देखकर किनारे पर पड़े उनके रिश्तेदार चिल्लाने लगे, किंतु किसी को तैरना नहीं आने के कारण वे मात्र मूकदर्शक ही बने रहे। लोगों के चिल्लाने की आवाज सुनकर झील के किनारे दूसरे किनारे पर मछलियां पकड़ रहे कुछ मछुआरों ने अपनी नाव लेकर घटनास्थल पर पहुंचे और झील में कूदकर तीनों को बाहर निकाला गया। रिश्तेदारों ने बिना विलंब किए सभी को उपजिला अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टर ने आर्यन को मृत घोषित कर दिया।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
कोरोना की संभावित तीसरी लहर तथा इससे बचने के लिए वैक्सीन का सुरक्षा कवच प्रत्येक व्यक्ति को देने के उद्देश्य से सरकार ने 30 नवंबर तक 18 उम्र से अधिक के प्रत्येक व्यक्ति को कम से कम पहला डोज पूरा करने के निर्देश जारी किए हैं। इसे लेकर अब महानगर पालिका की ओर से अलग अलग अभियान शुरू किए गए हैं। इसके लिए टीमें भी तैनात होने से वैक्सीनेशन को गति मिलने की आशा अधिकारियों द्वारा जताई जा रही है। अभियान के क्रम में जहां हर घर वैक्सीन का अभियान जारी रहेगा, वहीं मनपा और राज्य सरकार के प्रत्येक वैक्सीन सेंटर पर भी वैक्सीनेशन अभियान जारी रहेगा। प्रत्येक आयु वर्ग को सुबह 10 से शाम 5 बजे तक कोविशील्ड वैक्सीन देने की जानकारी महानगर पालिका ने दी। महानगर पालिका की ओर से वैक्सीनेशन अभियान के तहत अलग अलग ड्राइव शुरू किए गए थे। इसमें शहर के दो मॉल्स में पार्किंग की जगह पर ड्राइव इन वैक्सीनेशन भी शुरू किया गया था। मनपा और सरकार के सेंटर्स के साथ ही इन दोनों सेंटर्स पर भी कोविशील्ड का टीका लगने की जानकारी जोशी द्वारा दी गई। उन्होंने कहा कि वैक्सीनेशन के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन पद्धति से पंजीयन कराया जा सकता है। ड्राइव इन वैक्सीनेशन में भी 18 प्लस और 45 प्लस सहित सभी आयु वर्ग को यहाँ भी सुबह 10 से शाम 5 बजे तक टीका लगाया जाएगा। वैक्सीनेशन अभियान शुरू किए जाने के बाद कोविशील्ड उपलब्ध नहीं होने के बाद भले ही कई बार महानगर पालिका के वैक्सीनेशन सेंटर बंद हो रहे हों, लेकिन कोवैक्सीन का कोटा लगातार बना रहा। इसके चलते कोवैक्सीन का अभियान अबाधित चलाया गया। विलीनीकरण की मांग को लेकर एसटी कर्मचारियों की हड़ताल छठवें दिन भी जारी रही। आघाड़ी सरकार के विरोध में नारेबाजी करते हुए कर्मचारियों ने साफ कर दिया कि जब तक मांगे मान्य नहीं होती तब तक काम पर वापस नहीं आएंगे। कर्मचारियों का आरोप है कि सरकार मांगों पर विचार करने के बजाय हड़ताल को और आगे बढ़ाना चाहती है। कर्मचारियों को निलंबित किए जाने से वे डरने वाले नहीं हैं। Nagpur मंडल में अब तक चौरानवे कर्मचारियों पर निलंबन की कार्रवाई की जा चुकी है। गणेश मेठ, इमामवाड़ा, घाट रोड में एसटी कर्मचारियों का आंदोलन जारी है। इस बीच शुक्रवार को सरकार द्वारा किसी भी कर्मचारी के निलंबन की कार्रवाई नहीं की गई। कर्मचारियों के निलंबन और पर्यायी व्यवस्था की दिशा में सरकार द्वारा बढ़ाए जा रहे कदम का कर्मचारियों ने विरोध किया है। उन्होंने साफ चेतावनी दी है कि यदि ठेकेदारी पद्धति पर कर्मचारियों को रखा गया तो वे सड़क पर एक भी बस नहीं चलने देंगे। एसटी कर्मचारियों की हड़ताल से यात्रियों की मुसीबतें दिनों दिन बढ़ती जा रही है। स्थिति यह है कि ग्रामीण भागों में चलने वाली प्राइवेट बसें और काली पीली टैक्सी तमाम नियमों की धज्जियां उड़ाकर चलाई जा रही है। काली पीली में यात्रियों को बैठाया नहीं जा रहा है, बल्कि ठूसा जा रहा है। आम आदमी की मुसीबतें बढ़ गई है। ग्रामीण भागों में साप्ताहिक बाजारों में अपनी सब्जी भाजी लेकर जाने वाले किसान भी मुंह ताक रहे हैं। गुरुवार से स्कूल कॉलेज शुरू हो गए हैं, लेकिन एसटी बंद रहने से ग्रामीण भागों के छात्र पहुंच नहीं पा रहे हैं। कोरोना के कारण पहले ही स्कूल कॉलेज देरी से शुरू हुए थे। अब एसटी की हड़ताल ने छात्रों की पढ़ाई में व्यवधान निर्माण कर दिया है। इस बीच भाजपा नेता चंद्रशेखर बावनकुले ने आरोप लगाया है कि कर्मचारियों की मांगों पर समाधान खोजने में महाविकास आघाड़ी सरकार फेल हो गई है। भाजपा ने एसटी हड़ताल को अपना समर्थन दिया है। कर्मचारियों को हड़ताल का अधिकार है, इसके बाद भी सरकार द्वारा उन्हें निलंबित किया जा रहा है, जो कि अनुचित है। सरकार की दोषपूर्ण नीतियों की वजह से ही कर्मचारियों को आत्महत्या करना पड़ रहा है।
आग का कारण निर्धारित होने से पहले डॉक्टरों या नर्सों को दोषी ठहराया जाता है और निलंबित कर दिया जाता है। दरअसल अस्पताल के निर्माण व विद्युत व्यवस्था के रखरखाव के लिए निर्माण कार्य विभाग के अधिकारी व कर्मचारी होते हैं। सरकार की इस कार्रवाई के विरोध में शुक्रवार से मेयो और मेडिकल की नर्स और डॉक्टरों ने काला फीता लगाकर आंदोलन शुरू कर दिया। भंडारा के जिला अस्पताल में शॉर्ट सर्किट से लगी आग में दस बच्चों की मौत हो गई थी। हाल ही में अहमदनगर के सरकारी अस्पताल में लगी आग की घटना के बाद एक नर्स और एक डॉक्टर को जिम्मेदार ठहराया गया। इस तरह नर्सों और डॉक्टरों को आग की घटना के लिए जिम्मेदारी ठहराए जाने का विरोध किया गया। राज्य नर्सेज एसोसिएशन के साथ साथ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने भी विरोध किया है। मेडिकल मेयो में कार्यरत नर्सों ने भी काला फीता बांधकर काम किया। इस संबंध में अधिष्ठाता डॉक्टर सुधीर गुप्ता को ज्ञापन देकर आंदोलन के बारे में भी अवगत कराया गया। दो वर्ष पहले 12 दिसंबर को मेडिकल डर्मेटोलॉजी विभाग के सामने छज्जा ढह गया था। इस घटना में दो लोगों की मौत हो गई थी। इस घटना से सबक लेते हुए मेडिकल प्रशासन ने पुरानी इमारतों में बनाए गए सभी छज्जों को हटा दिया था। इस घटना के लिए निर्माण कार्य विभाग जिम्मेदार था, क्योंकि इमारत की देखरेख का काम उसी का है। इस मामले में अब तक किसी की सजा नहीं हुई। दो लोगों की मौत होने के बाद भी प्रशासन ने ध्यान नहीं दिया। इस तरह की घटनाओं के विरोध में नर्सों की ओर से 14 नवंबर तक काला फीता लगाकर आंदोलन किया जाएगा, जबकि 15 नवंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल की जाएगी। जिला परिषद उपाध्यक्ष पद के लिए शुक्रवार को हुए चुनाव में कांग्रेस की सुमित्रा कुंभारे बहुमत से विजय हुई। उनके प्रतिस्पर्धी भाजपा के कैलाश बरबटे को केवल तेरह मत मिले, वहीं कुंभारे को तिरालीस मत मिले। पीठासीन अधिकारी शेखर गाड़गे की उपस्थिति में चुनाव प्रक्रिया की गई। परिणाम घोषित होने के बाद कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जिला परिषद परिसर में पटाखे फोड़कर खुशी मनाई। चुनाव प्रक्रिया की शुरुआत सुबह ग्यारह बजे हुई। जिलाध्यक्ष राजेंद्र मुलक की उपस्थिति में सुमित्रा कुंभारे तथा भाजपा की ओर से कैलाश बरबट्टे ने नामांकन भरा। सभागृह में उपस्थित सदस्यों ने हाथ उठाकर अपने पसंदीदा उम्मीदवार को मतदान किया। इसमें भाजपा के कैलाश बरबटे को तेरह तथा कांग्रेस की सुमित्रा कुंभारे को तिरालीस मत मिले। चुनाव में कांग्रेस बत्तीस, राष्ट्रवादी सात, शिवसेना एक, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी एक, शेकाप एक व एक निर्दलीय सदस्य ने कांग्रेस के पक्ष में मतदान किया। मतदान में अट्ठावन में से छप्पन सदस्यों ने हिस्सा लिया। राष्ट्रवादी के सदस्य सलील देशमुख व भाजपा के मोहन माकड़े अनुपस्थित थे। चुनाव प्रक्रिया निपटने के बाद नवनिर्वाचित उपाध्यक्षा सुमित्रा कुंभारे ने पशुसंवर्धन व क्रीड़ा मंत्री सुनील केदार, जिलाध्यक्ष राजेंद्र मुलक, कांग्रेस नेता नाना गावंडे, जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे की उपस्थिति में पदभार स्वीकार किया। उन्होंने कहा कि मंत्री केदार व पार्टी ने उपाध्यक्ष पद सहित स्वास्थ्य व निर्माण कार्य विभाग की जिम्मेदारी सौंपी है। इस जिम्मेदारी का निर्वाह करते हुए ग्रामीण नागरिकों को उत्तमोत्तम स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने और किसानों की समस्या को प्राथमिकता से हल करने का आश्वासन दिया। उन्होंने सौ फीसदी टीकाकरण का लक्ष्य हासिल करने, पांधन रास्तों के अधूरे काम समय पर पूरा करने की बात कही।
तो सुबह के प्राइम टाइम न्यूज़ में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।